Hello friends, welcome to doctor Anjali's health channel Ayurveda the base of life. Ayurveda में व्रत उपवास को बहुत महत्व दिया गया है। कई बीमारियों जैसे बुखार में एज ए फर्स्ट मेडिसिन उपवास को माना गया है। लंघनम सर्वोत्तम औषधम। व्रत रखने के धार्मिक कारणों के साथ साथ ढेरों वैज्ञानिक महत्व हैं। व्रत रखने से हमारी पाचन क्रिया को आराम मिलता है। अगर एक दिन हम कुछ भी नहीं खाते हैं तो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहता है। हमारे शरीर में टॉक्सिन्स इकट्ठे होकर के स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं पैदा करते हैं। व्रत रखने पर शरीर को पचाने का काम नहीं करना पड़ता है और वह अपनी सारी ताकत इन टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर निकालने में करता है और इस प्रकार टॉक्सिन्स रिमूवल होने के कारण हमारे शरीर में health से संबंधित समस्याएं दूर होती हैं। व्रत रखने पर फैट बर्निंग प्रोसेस तेज हो जाता है और शरीर में जमा चर्बी को शरीर इस्तेमाल करता है। जिस दिन हम व्रत रखते हैं मेटाबॉलिक रेट बढ़ जाता है और शरीर और दिमाग दोनों का स्वास्थ्य बेहतर होता है। यहाँ तक कि कैंसर के मरीजों में व्रत रखने से नए प्रतिरोधक सेल्स बनने लगते हैं। हर सप्ताह उपवास करने से शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा घटती है, जो कि आर्टरीज़ के स्वास्थ्य के लिए बेहतर होती है। डिप्रेशन जैसी मानसिक समस्याओं में भी उपवास रखने से फ़ायदा मिलता है। ये स्ट्रेस को कम करता है। उपवास रखने से स्वाद ग्रंथियों की सक्रियता बढ़ती है, स्किन नर्म और मुलायम बनती है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, आंतों के एब्जॉर्प्शन की पावर बढ़ जाती है, पाचन तंत्र बेहतर होता है। इसलिए arthritis, asthma, high blood pressure, थकान, आईबीएस के साथ साथ बहुत सारी शारीरिक और मानसिक परेशानियों में फ़ायदा पहुंचता है। जिस दिन व्रत रखा जाता है उस दिन शरीर में पानी की कमी हो सकती है, इसलिए थोड़ी-थोड़ी देर में पानी ज़रूर पीते रहें। energy की कमी यदि महसूस करें तो नींबू पानी, फलों का जूस, छाछ जैसे लिक्विड चीज़ें ज़रूर लीजिए। सेंधा नमक का इस्तेमाल किया जा सकता है। उपवास शरीर में विषैले पदार्थों को बाहर निकालता है और शरीर में जमा टॉक्सिन्स, कफ, पसीना और वॉमिट के थ्रू बाहर निकलते हैं। उपवास का उद्देश्य आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को आराम पहुंचाना है। जिस प्रकार सभी मशीनों को रेस्ट और सर्विसिंग की ज़रूरत होती है, उसी तरह हमारी बॉडी को भी आराम देना और फिर से अच्छी तरह काम करने के लिए तैयार करना ज़रूरी है, जो कि मशीनों की ओवरहॉलिंग जैसा ही है। उपवास का सुरक्षित तरीका है कि एक दिन के उपवास से ही शुरू करिए, लेकिन ताज़ी सब्जियों का रस, फल, पानी या कच्ची सब्जियां लेते रहिए। ताज़े फलों का रस लीजिए। व्रत के नाम पर तली भुनी चीज़ें, ज़्यादा तेल घी से पकी हुई चीज़ें और अनाज मत लीजिए। ज़्यादा मीठा खाना भी नहीं लेना चाहिए। दिन भर दूध, दही, चिप्स, आलू की टिक्की, नमकीन, मूंगफली जैसे मिक्सचर आदि लेने से आपको व्रत के फ़ायदे तो नहीं मिलेंगे, बल्कि फैट बढ़ जाएगा। साथ ही ध्यान रखना चाहिए कि अगर किसी बीमारी से आप पीड़ित हैं या कोई ट्रीटमेंट चल रहा है तो डॉक्टर के एडवाइस के बिना ये ना करें। डायबिटीज़ के मरीज़ों और प्रेग्नेंट वुमेंस को, ब्रेस्ट फीड कराने वाली मदर्स को भी उपवास नहीं रखना चाहिए। और इनके अलावा चाहे कोई भी व्यक्ति हो, उसे अपनी शारीरिक ताकत और क्षमता के अनुसार ही उपवास करना चाहिए। लेकिन यदि आप किसी धार्मिक उद्देश्य से भी उपवास कर रहे हैं तो भी आयुर्वेदिक तरीके से करिए और ईश्वर कृपा के साथ-साथ अच्छा स्वास्थ्य भी पाइए। वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और SHARE करिएगा और सेहत से जुड़ी नई-नई जानकारियों के लिए चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।